दोस्तों, अब भारत ने अपने BMD को 20 गुना और ज़्यादा शक्तिशाली बनाने की पूरी तैयारी कर ली है और अब भारत अपने BMD को वो ताकत देने जा रहा है जिसके बाद दुश्मन देश चाहकर भी अपनी बैलिस्टिक मिसाइलों को भारत तक नहीं पहुँचा सकेगा। जो लोग BMD के बारे में कुछ भी नहीं जानते हैं, वो केवल इतना समझ लीजिए कि जो हमारा ये बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम होने वाला है, इसकी रेंज 5000 किलोमीटर होने वाली है। यानी इस डिफेंस सिस्टम की मदद से हम काफ़ी आसानी से दुश्मन देशों की मिसाइल को 5000 किलोमीटर दूर ही मारकर गिरा सकेंगे। इस डिफेंस सिस्टम को भारत स्पेशली दुश्मन देशों की बैलिस्टिक मिसाइल को मारने के लिए बना रहा है। BMD एक मल्टी लेयर डिफेंस सिस्टम होने वाला है, यानी कि इस डिफेंस सिस्टम की मदद से हम दुश्मन देशों की मिसाइल को 50 किलोमीटर की रेंज में भी मारकर गिरा सकेंगे 250 किलोमीटर की रेंज में भी हम दुश्मन देशों की मिसाइल को मार गिरा सकेंगे 3500 किलोमीटर की रेंज में भी मार सकेंगे और 5000 किलोमीटर की रेंज में भी हम दुश्मन देशों की मिसाइल को मार सकेंगे। इस डिफेंस सिस्टम को भारत अलग अलग फ़ेज़ में तैनात करने वाला है और खास बात तो यह है कि इस समय भारत ने अपने BMD की फ़ेज़ वन को ऑलरेडी तैनात भी कर दिया है। और इस समय यदि देखा जाए तो चाइना के पास भी ऐसी बैलिस्टिक मिसाइल मौजूद हैं जिनकी मदद से चाइना एक ही मिसाइल से हमारे ऊपर कई वॉरहेड को दाग सकता है। और अगर चाइना की ये M I R V technology से लैस मिसाइल हमारे वातावरण में एंटर हो जाती है तो उसके बाद इन मिसाइलों को रोक पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। क्योंकि जब इन मिसाइलों से वॉरहेड अलग अलग हो जाते हैं, उसके बाद पलक झपकते ही इन वॉरहेड की स्पीड 25 से 30 मैक हो जाती है, यानी कि 33,000 किलोमीटर के आसपास। इसीलिए इन वॉरहेड को रोक पाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। और अब इसी बात का सॉल्यूशन निकालते हुए डीआरडीओ ने अपनी इंडो एटमॉस्फेरिक मिसाइल यानी कि एड वन में मल्टीपल वॉरहेड किलर व्हीकल को लगाने की तैयारी कर ली है। इस बात को आप आसानी से ऐसे समझ सकते हैं कि यदि दुश्मन देश की बैलिस्टिक मिसाइल हमारे वातावरण में घुस जाती है और उसके बाद अपने multiple independent re entry vehicle को रिलीज़ कर देती है, उन वॉरहेड को भी अब हम अपनी एक ही इंटरसेप्टर मिसाइल की मदद से मारकर गिरा सकेंगे। और ये इंटरसेप्टर मिसाइल भी सेम इसी तरीके से काम करेगी जैसे इस समय बैलिस्टिक मिसाइल के वॉरहेड खुलते हैं, सेम इसी तरीके से ही इस मिसाइल से भी अलग अलग वॉरहेड रिलीज़ होंगे जो दुश्मन देश की बैलिस्टिक मिसाइल के अलग अलग वॉरहेड को मारकर गिरा देंगे।
और अगर भारत अपने बैलिस्टिक मिसाइल डिफेंस सिस्टम के इंटरसेप्टर मिसाइल में यह टेक्नोलॉजी लगा देता है तो उसके बाद भारत दुनिया का ऐसा पहला देश बन जाएगा जिसके पास इस तरीके की इतनी अल्ट्रा एडवांस टेक्नोलॉजी मौजूद होगी। और अब आप ही कमेंट कर कर बता सकते हैं कि क्या हमको अपनी एड वन मिसाइल में ये टेक्नोलॉजी लगानी चाहिए, हाँ या फिर ना। इस बात का आंसर आप कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। Thanks for watching this video, have a good day.